हेलो, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माई अनदर वीडियो, आज मैं बना रही हूँ ऐसे चार इस्टाटर जो किसी भी पार्टी में छटपट बन जाएं, और अब तो नियू यर पार्टी होने वाली है, इसलिए बना रहे हैं, नियू यर के लिए जटपट बनने वाल एक ही आलू से चार स्टाटर, जिसे आफ तीन से चार महीने तक स्टोर भी कर सकते हो, और जब चाहो तब बना कर खा सकते हो, मैंने आलू वाइल कर रखे हैं, और मैं पी रही हूँ चाय, क्योंकि सर्दी भी हो रही है न, इसलिए आलू वाइल हो गए, दो सीटी में पानी को निकाल लिया है, अब इसको हम मैस करते हैं, मैस किसे करते हैं, चलनी से मेरे पास बड़ी चलनी नहीं थी, तो मैंने वो चाय चानने वारी नहीं है इससे, इसकी सायता से हम इसको करेंगे, आलू को मैस, देखिए इतने अच्छे से हो जाएंगे, क्योंकि फिर बनाते हैं, फिंगर्स मेरे, जिंग्स बनाते हैं, यह चीज रॉल बनाते हैं, काफी अच्छे से ने बनते हैं, इस तरीके से करते हुए, सारे आलू को हम मैस कर लेंगे, अब फीछे से इसको देखिए निकलता है, वह आलू मैस करते हैं, एक भी गुठली नहीं रहेगी, और जैसे आटे का डो लगता है न बैसी लग जाएगा अब देखिए ये चोटी चलनी थी इसलिए काफी टाइम लग रहा था तुम्हें क्या करूंगी मेने जो इसमें अभी जो आलू मैने जिसमें से निकाले थे न उस चलनी में उसी चलनी में में साफ करके सारे अभी मैस कर करती हूँ मैं क्योंकि इससे बहुत एक करके लगा रहा है उसमें दो चार करके देखें इस तरीके से मैं बड़ी छल्ली में कर रही हूं नीचे मेंने कटोला रग रखा है उसी में निकालेंगे और हाथ से प्रत्रणी हो गए हैं तो मैं हाथ से कुमेश कर रही है और पीछे से पूरा बैटा निकल आएगा अच्छे से एक भी गुटली नहीं रहुनी चाहिए तभी अच्छे बनेंगे यह देखिए सारी निकल आए और अच्छे का डो हम बना लेंगे और इसकी बाइंडिंग के लिए हम इसमें मिलाएंगे कौन फ्लार अगर आपके पास नहीं होगा तो आप इसमें मिला सकते हो अरा रोट आप जानते तो होंगे बस यह है वही देखिए इतना अच्छा इसमें एक भी गुटली नहीं है एक भी गुटली बस देखिए कितना अच्छा बनके तयार हो गया हमारे आलूओं का डो अब इसमें हम मिलाएंगे हम अप आपको दिखा रही है कितने अच्छे से यह मिला लेंगे आप अपनी सुविधा के अनुसार इसको कम जादा कर सकते हैं मैं किसी का प्रोमोशन नहीं कर रही है मैं आपको बता रही हूँ इससे डिब्बे में आता है कॉनिस्टाच और थोड़ा सा सॉल्ट मिला लेंगे ताकि थोड़े से नमकीन तो होने चाहिए अगर आपको डो हलका सूखा लगे तो इसमें थोड़ा सा एक दो चमच पानी एट कर सकते हो अगर गीला लगे तो आप इ अच्छा से टाइट मतलब रोटी असर जो बनाते हैं रोटी गाटा लगाते हैं सेम बैसे ही में उसको लगाना है और आलू काफी जो आप मार्केट से मकेन्स लेकर आते हो रिंक्स लेकर आते हो सेम इसी प्रॉसेस से बनते हैं उसको फ्रीज किया जाता है तो इसको हम भी कर सकते हैं थोड़ा सा सेखने के बाद इसको ठंडा होने का फ्रीज कर सकते हैं तीन से चार महीने के रख खा सकते हैं देखिए अच्छे से डो बना लेंगे बस और प्लीज मेरे चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और मैं आपको ऐसी जो घर पट जट पट बनने वा मेरा बीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज कमेंड करके भी लिखिए लाइक करने से यह है कि थोड़ा सा मुझे बूस्ट मिल जाएगा मैं भी सर्च में आ जाऊंगी और कुछ नहीं है और मैंने कडाई में कर लिया है रिफाइंड डाल दिया है गरम करने के लिए अब म हम ले लेते हैं कितना अच्छे से हो गया इंड़े रोटी के अाट्य कड्य साफू कि वेस्में सैर्कल्स में इसको गोल गोल हम बेलेंगे काफी smoothly, काफी अच्छे से बिल जाता है, देखिए, इसको हम बेल लेते हैं, और जैसे मकेन थोड़े से मौटे होते हैं, उस तरीक ते कि इसको बोई लेंगे, उसकी थोड़े सी मौटाई हम रखेंगे, देखिए, इतना मौटाई रखनी है, अब इसमें हम आप गोल गोल इसको हम एक धक्तन की हैल्प से सर्किल्स कर लेंगे, और इसमाईली बना लेंगे, बस बनाते हैं, और आप भी अपने घर पर बना सकते हैं, बच्चों की फर्माईस पर बस छटपट, मेरे पास ना कटर था कुछ नहीं, तो धक्कन भी छोटा है, तो वो उसमें लग रहा है, तो छोटे-छोटे सर्किल्स काट लेंगे, कट कर लेंगे, मैं जल छटपट सारे सर्किल्स काट कर आपको दिखाती हूं, देखिए, देखिए, सारे, मिने धकन छोटा है, आप से बतारहे हूं, जो घर पर जो चीज़ां होती है, मैं सारे उनी से बनाती हूं, मार्केट से ऐसा कुछ नहीं लेकर आती हूं, कि आप जानते ही हो, आप जितना है, आप उसी से बनाते हैं, मै कि हर कोई से easily बना ले और पैं की हलप से मैं घइस जो इसली बना ले पैन की हेल्पसे ँसकी डून आइस बनाइस मिन देखें बस आप किसमेेही बना दीजें ये मेरी staff तैयार हो ऐसी करके हम मतलब कई करें जैसे किसमें अब इसके बाद मैं आपको बताऊंगी मैंने क्या-क्या मैंने बनाया है एक ही आलू के डो से देखिए मैंने देखा करम ओईल हो गया है अब इसको डालेंगे कल्ची तरंद नहीं लगाएंगे वना यह टूट बिजाएंगे देखिए यह करके सारे इसमें डाल देंगे कितने प्यारे लग रहे हैं मार्केट्स में लेकर आते हैं तो एक तो वह कॉस्ट्टी भी बढ़ता है और फिर फ्रोजन भी होता है आप इसको फ्रोजन करके रख सकते हो आप देखिए इसमें नहीं हलका ब्राउन हो जाएं आप को निकाल के ठंडा करके एयर टाइट कंटेनर में उसको तीन से चार महीने तक स्टोर कर सकते हो जैसे मार्केट में लेकर आते हैं बस देखिए अब मैं वह बचा हो डो था ना उससे में बना रही है उसकी फिंगर्स आप कभी भी किसी पार्टी बड़े पार्टी अपनी मेरेज अनिवर्सरी या कभी कहीं पर भी आप इसको बना के रख सकते हैं एक बार बनाई और तीन-चार महीने तक की छुट्टी आप इसको बस मैंने इसको चोकर काट लिया है बस ये लीजिए और इसकी लंबी-लंबी हम पटियां काट लेंगे मैंने ज्यादा तो नहीं देखो इसमें मैंने मिलाया हुआ है आप देखिए आप इसको न्यू एर पर बहुत जल्दी बन जाएंगे बहुत जल्दी यानि कि 31 को बनाईए और और उसको एक तारे को एंजॉय करिए कभी भी कहीं पर भी इसको एर फा इस पर आप निकाल कर इसको ठंडा होने तक स्टोर करके रख सकते हैं लेकिन में यह तो सेखना था और मुझे तो गोल्डन ब्राउन तक सेखना है क्योंकि बच्चों को खाना था ना उनको बहुत अच्छे लगते हैं मकेंस तो बस इसको मैं सेख रही हूं गोल्डन फ्रा बनाए जो निव यह पार्टी इस पर किसी भी पार्टी के लिए जट पट बनने वाले चार ऐसे इस टार्टर जो घर पर आप बहुत इसली तरीके से बना सकते हो हैल्थ को देखते हुए बहार से नहीं और यह आटा है इसमें आपको दिखानी पाई देखिए इसके अंदर मैंने काली मेर्च चली फ्लेट्स दोनों को मैंने अच्छे से एड़ किया है हलका सॉल्ट भी आट किया को तो यह थोड़ी स्वाइजी थोड़ा तीखा होना चाहिए बास इसको अच्छे से गोल गोल इसको काट लेंगे उसके बास के रिंग्स काटेंगे हम सर्फेस पर हमने लगाया थोड़ा आटा ताकि अच्छे से चिपके ना और बिल जाए देखिए चली फ्लेट्स काली मेर्च इसमें मैंने एड़ किया है वह आपको दिखाने पाई होगी लाइट चली गई थी ना इसी बीच में अब लाइट आईए तो थोड़ा से उसी आ काटे में मिला लिया था बस इसको हम गोल गोल रिंग्स काटेंगे तब तक हमारे वो फिंगर्स सिक रहे हैं कि देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं और जट पड़ बन गें आपके गर कोई गैस्ट भी है ना तब चार्ट एक ही चीज से चार्ट रही डिसे लगों कि वह देखके वड़ा हैपई हैपई हो जाएगा कि बहुत बहुत अच्छा उनका बहल का मुआ है इस तरही बच्चों को तो बहुत बहुत अच्छे लगते हैं यह सब चीज़ें फ्रोजन भी नहीं आप जट पड़ इसको बना सकते हैं देखिए अगर मेरे एक्स्पिनेशन में अगर थोड़ी सी गलतियां हो रही है तो उसको थोड़ा सा एग्नोर करिएगा क्योंकि नया नया है तो मैं आपको जितना अच्छे से मैं बता पा रही हूं जितना आप समझ पा रहे हो तो प्लीज उसको देख लिए समझ जाईएगा यह मै मैं बना रही हूं मेरे डिश पर देखिए मैंने किस तरह से इसको किया है बनाया है और कैसे मैंने इसको एस्प्रें किया है तो मुझे बताए हो कि मेरे नया नया है तो मुझे समझ में नहीं आ रहा किस तरह से आपको कहां तक इसको पहुंचाना है किस तरीके से तो बस यह में इसको तब तक यह सिक रहे हैं अब तक प्रप मीं इसको काट नियुदक पिर जुद्स कर लेगे लिजों कितनी ची अच्छे श्माइली क्यों तभी मैं तो जो काएबbrid को चीज रॉल्स इसमें मैंने काली मिर्च और चिली फ्लेक्स मिलाया है इसमें हम रख देंगे चीज देखिए जितना है मैं उतना रख रही हूं थोड़ा-थोड़ा करके बच्चा नहीं था जादा ना तो वस यह देखिए में भर देंगे आप इसमें अच्छे चीज भर भ आप लोग कैसे बनाते हैं यह मुझे बताएं बस यह बन गए तयार हो गए चीज रॉल्स अब देखिए मैंने बताया था नहीं आपकर एक ही आलू से मैंने कितने आप हर किसी को थोड़ा सा हलका सा ब्राउन होने तक उसको निकाल के रूफ फ्रोज भी का उसको फ्रोजन भी कर सकते हैं अब यह बाद है मेरी बेटी ने कहा हम भी मकेंस और बना दीजिए तो उसका मकेंस के लिए फिर से बचा था वैटर उन सब को मिलाके मैं मकेंसी बना र कि अब इसके बाद । यह मेरे चीज रॉल्स को इसकी शेप मुझे बहुत प्यारी लगती है बिल्कुल डिफ्रेंट और डिफ्रेंट में रखें न तो देखने बालस देखने भी सुंदर लगेगा अलग अलगलई स्टार्टर्स भी होंगे पार्टीज में भी अच्छा लगेगा देखिए यह तयार हो रहे है मेरे अब यह तयार हो गए मेरे चार ऐसे स्टार्टर जो किसी भी पार्टी पर छट बड़ बन जाएं और एक ही आलू से एक ही आलू से बनने वाले चार ऐसे स्टार्टर जब चाहो जहां चाहो बना सकते हो और यह है मेरी प्रेजेंट आपको कैसे लगी प्लीज कमेंड करके लिखिए और देखिए चीजी बना हुआ है काफी अच्छे से देखिए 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 कितना मैं और यह देखिए यह बड़ा मैंने पकड़ा आपको देखो आवाज भी क्रंची निकलती है काफी अच्छे मतलब बच्चों को बहुत जल्दी पसंद आने वाले बच्चे तो यह सब चीजें बहुत पसंद करते बच्छे से लेखिएग Кज देखिए लेख